नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का S.K.EXCELLENCE TUTORIAL में। तो आज हम लोग देखेंगे अलंकार के बारे में, ठीक है। अलंकार को जो है हम लोग कैसे पहचानेंगे कि इसमें कौन सा अलंकार है, ठीक है। यही जो है पहचान, जैसे कि एग्जाम्पल दिया रहेगा, बताएगा कि बताइए इसमें कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो सब मिला के हम लोग अलंकार का मतलब होता है आभूषण। अलंकार का मतलब क्या होता है? आभूषण। हम लोग को सिलेबस में जो है मात्र तीन अलंकार देखा दिया गया है, ठीक है। तो हम लोग को जो है सिलेबस में मात्र तीन अलंकार है, उपमा अलंकार है, रूपक अलंकार है और उत्प्रेक्षा अलंकार है। उत्प्रेक्षा अलंकार को कैसे पहचानेंगे कि ये उत्प्रेक्षा अलंकार है, ठीक है। रूपक अलंकार को कैसे पहचानेंगे कि इसमें रूपक अलंकार है, और उपमा अलंकार को कैसे पहचानेंगे कि इसमें जो है उपमा अलंकार है, ठीक है। तो इस बार तो आप लोगों को परिभाषा जो है लिखने के लिए आएगा नहीं, आपको जो है खाली पहचानना रहेगा कि इसमें कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो उपमा अलंकार में जो है देखिए, उपमा अलंकार में आपको जो है से सा सी मिलेगा, से सा सी मिलेगा, से सा सी इसमें जरूर आया होगा, ठीक है। इसके उदाहरण में से सा सी सम जो है जरूर सम भी आया होगा, ठीक है। तो ये आपका जो है उपमा अलंकार होगा, ठीक है। जैसे कि मुख मयंक सम मंजू मनोहर, देखिए सम इसमें आ गया। प्रातः नभ था बहुत नीला शंख जैसे, जैसा भी आता है इसमें, जैसे उपमा दिया जाता है, ठीक है। तो इसमें किसी न किसी से तुलना या उपमा दिया गया रहता है, तो इसको उपमा अलंकार कहते हैं। सा से सा सौ सम जैसे जो है शब्दों का जो है जैसे भी इसमें आता है, ठीक है। तो इसको उपमा समझ जाएंगे। और रूपक में जो है एकदम रूप दे दिया, जैसे चरण कमल बंदो हरिराई, चरण कमल यानी कि चरण पर जो है माने भगवान की जो चरण है, चरण कमल है, भगवान का जो चरण है क्या है, कमल है। देखिए जब यहीं पे कहा जाएगा कि भगवान का चरण कमलों के समान है, तब यहाँ जो है उपमा अलंकार होगा। और जब कहा जाएगा कि भगवान का चरण कमल है, तो जो है यहाँ पे रूपक अलंकार होगा, ठीक है। तो रूपक अलंकार में जो है कोई खास जो है चिन्ह नहीं है कि क्या आएगा, वैसे आपको जो है समझना पड़ेगा, एकदम उसका रूप दे दिया जाता है, तो उस यहाँ पे जो है रूपक अलंकार होता है। और उत्प्रेक्षा अलंकार में बस ये याद रखिएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार बिल्कुल आसान है पहचानना। इसके जो है जो भी उदाहरण होंगे ना उसमें ये आएगा, मनु मानो मनो मनहु जनु जानो निश्चय जैसे शब्दों का जो है प्रयोग किया जाता है, तो उत्प्रेक्षा अलंकार पहचान लेंगे। और फिर जो है उपमा अलंकार अगर पहचान लेते हैं तो आराम से आप जो है रूपक अलंकार, अगर उपमा नहीं है और उत्प्रेक्षा नहीं है तो समझ लीजिए कि जो है क्या है, रूपक अलंकार है, ठीक है। तो उपमा अलंकार में से सा सौ सम जैसे शब्दों का जो उपयोग किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ जो उपमा अलंकार होगा। और यहाँ पे देखिए उत्प्रेक्षा में जो है क्या होगा, तो मनु मानो जनु जानो मनहु मनहु जनु जनु और जानो, जैसे मनु मानो जनु जानो, ऐसे याद कर लीजिएगा। मनु मानो मनहु जनु जानो मानो इत्यादि आएगा तो आप लोग समझ लीजिए कि उत्प्रेक्षा अलंकार है। अब हम लोग जो है इसके एग्जाम्पल देखते हैं। सोहा तोड़े पीठ पर श्याम सलोमे गात मनहु नीलमणि सैल पर जो है देखिए मनहु आ गया तो ये क्या हो गया, उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया। यहाँ पे देखिए चली चली मनो आंगन कठी ताते राते पाए, और इस काव्य में जो देखिए मनो आ गया तो मनो आ गया तो ये जो है क्या उत्प्रेक्षा अलंकार है, ठीक है। तो इस प्रकार उत्प्रेक्षा अलंकार और उपमा अलंकार में जो है यहाँ पे देखिए अंतर भी दिखाया गया है, उपमेय में उपमान का ये जो है परिभाषा रटने से जो है कुछ नहीं होगा, ठीक है ना। तो बस ये चिन्ह याद रखिए और इससे आराम से आप लोग जो है तर्क कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए अलंकार का जो है शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो आभूषण। अलंकार का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, आभूषण होता है। अलंकार कितने प्रकार के होते हैं, तो ये तीन प्रकार के होते हैं। मुख मयंक सम मंजू मनोहर पंक्ति में कौन सा अलंकार है, मुख मयंक सम, सम आ गया तो सम आ गया तो जो है आप ही बताए हैं कि उपमा अलंकार होगा, तो देखिए उपमा अलंकार है। चली मनो आंगन कठी जो है ताते राते पाए, तो चली मनो मनो आ गया तो ठीक ठीक है, तो इसमें भी जो है क्या होगा उत्प्रेक्षा, इस मनु मानो जनु जनु मनो आ गया तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार होगा, अभी बताया है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए उपमा अलंकार के कितने अवयव या अंग होते हैं, तो उपमा अलंकार के जो है चार अवयव या अंग होते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए चरण कमल बंदो हरिराई, चरण कमल बंदो हरिराई में जो है ये क्या है, तो जो है यहाँ पे रूपक अलंकार है। इसमें जो है क्या होगा, रूपक अलंकार होगा। चरण कमल बंदो हरिराई, चरण को जो है कमल के समान बताया, चरण कमल है बंदों के माने हरि के जो है चरण कमल है, चरण कमल है, ठीक है। अब यहाँ देखिए जब उपमेय में उपमान का भेद होते हुए भी दोनों में अभिन्नता प्रकट की जाए तो वहाँ रूपक अलंकार होता है, अभिन्नता प्रकट की जाती है, ठीक है ना, भिन्नता नहीं अभिन्नता, अभिन्नता प्रकट की जाएगी तो वहाँ उपमा अलंकार होगा। जो वाक्य में जो प्रयुक्त होकर उसे अर्थ को जो है चमत्कृत जो है चमत्कृत या अलंकृत करते हैं वे कहलाते हैं अर्थालंकार, ठीक है। तो ये हो गया। अब उपमा अलंकार ये सब जो है उदाहरण आप लोग रूपक अलंकार के जो है देख सकते हैं और आराम से जो है पहचान सकते हैं। बस उपमा में जो है उपमा दी जाती है, रूपक में रूप दे दिया जाता है, उत्प्रेक्षा में जो है मनु मानो जनु जानो शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये जो है आपके जो है अलंकार का फंडा आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब और सा जो है और, और सारा इस पे जो है आप लोग एग्जाम्पल जो है देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये जो है आपका जो है, और छंद में तो आपको देखा जाता है, देखिए छंद में रोला और सोरठा है। आपके छंद में जो है क्या है, रोला है और सोरठा है। तो सोरठा के पहचान क्या क्या करेंगे, सोरठा के पहचान क्या करेंगे और रोला के जो है पहचान क्या करेंगे, ठीक है। तो रोला का आधा होता है सोरठा, रोला का आधा क्या होता है सोरठा। और इसकी सबसे बड़ी जो है पहचान ये है कि यहाँ जहाँ पे कामन लगा रहता है ना, कामा, वहाँ पे जो है जहाँ पे कामा लगा रहता है वहाँ पे अंतिम में गुरु लघु आता है। गुरु लघु, जब गुरु लघु आएगा, देखिए कामा लगा है और इसके अंत में गुरु लघु आ रहा है, तो समझ लीजिए कि यह क्या है, अरे यहाँ पहचान सकते हैं आप लोग, चमया का मतलब चा और लो है तो आ का मात्रा है तो गुरु हो गया, और लो है तो जो है आ, क्या हो गया, आ, एक लघु हो गया। तो गुरु लघु जब मात्रा आएगा गुरु लघु तो आप लोग समझ जाइएगा कि सोरठा है। अगर नहीं आया रहेगा कामा के बाद तो समझ लीजिएगा कि क्या है, रोला है। बस इतना अंतर है रोला और सोरठा में। रोला और सोरठा में क्या अंतर है। और देखिए अब इसमें जो है इसमें जो है पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है, और इसमें जो है दूसरे और चौथे चरण में जो है तेरह तेरह मात्राएं होती है। और रोला में देखिए एक सममात्रिक छंद है, इसके प्रत्येक चरण में मात्राओं की संख्या समान होती है। प्रत्येक चरण में जो है चौबीस मात्राएं होती है तथा ग्यारह और तेरह मात्राओं पर जो है क्या होता है, यति होता है, ठीक है। लगभग लगभग जो है दोनों में जो वही होता है, ग्यारह और तेरह पर यति होता है, इसमें भी ग्यारह तेरह पर यति हो रहा है, ठीक है, ठीक है। लेकिन बस पहचान इसमें यही रहेगा कि इसके जो कामा के बाद जो कामा से पहले ये वाला जो अंक है, ये वाला जो शब्द है, इसमें लघु गुरु लघु गुरु लघु मात्रा जरूर। सोरठा और रोला में मुख्य पहचान यही होगा कि सोरठा में सोरठा में जो है यहाँ पे जहाँ पे कामा लगा रहेगा वहाँ पे जो है वो गुरु लघु आएगा, गुरु लघु जरूर आएगा, गुरु लघु जरूर आएगा। इसमें मात्र दो ही पंक्ति होगी, इसमें दो ही पंक्ति होंगी, यानी कि दो चरण होंगे। और रोला में जो है चार चरण होते हैं, रोला में चरणों की संख्या कितनी होती है, चार, यानी कि पंक्तियों की संख्या चार होगी, ठीक है। और कभी कभी जो है इसको भी दो पंक्ति में कर देता है और रोला को भी दो पंक्ति में कर देता है, तो कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो इसके लिए जो है ये आप लोग देख लीजिएगा कि इसके जो है कामा के पहले, कामा के पहले वाला जो शब्द है इसमें गुरु और लघु आया है कि नहीं। गुरु कैसे होता है, देखिए आ का मात्रा रहेगा तो गुरु होगा, बड़ा उ का मात्रा रहेगा तो गुरु होगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए बड़ा उ का मात्रा है तो गुरु होता है, ठीक है। ये ओ की मात्रा रहेगा तो वो गुरु होगा, आ खाली अक्षर रहेगा तो इसके लिए लघु होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए गिरी छोटी का मात्रा है तो लघु रहेगा, इसमें भी छोटी का मात्रा लघु रहेगा, छोटा अंक है तो लघु रहेगा, बड़ा अंक है तो जो है गुरु होता है, ठीक है। द्रव, द्रव ये जो संयुक्त अक्षर भी जो है क्या होते हैं, संयुक्त अक्षर भी जो है लघु होते हैं, अ के मात्रा वाले जो है गुरु होते हैं, ठीक है। इसमें आप लोग को देखना आ का मात्रा रहेगा तो वो गुरु होगा, आ खाली अक्षर रहेगा तो लघु होगा, ठीक है। इसमें छोटा का मात्रा है तो लघु होगा। कृपा तो पा का मात्रा है तो गुरु होगा। कृपा इसको देखिए, इसको गुरु कहते हैं, इसको लघु कहते हैं, ठीक है। इसको दो गिना जाता है, इसको एक गिना जाता है। जैसे इसमें देखिए इस यहाँ तक, यहाँ तक जो कामा है इसमें ग्यारह जो है मात्रा होना चाहिए। देखिए दो एक तीन दो पाँच एक छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह को मात्रा है, इसमें तेरह को होगा प्रत्येक चरण में, ठीक है। अब इसमें देखिए तेरह मात्रा है, प्रत्येक चरण में ग्यारह तेरह मात्राएं होंगी, ठीक है। अब इसमें तेरह को होगा, ये कामा के बाद से यहाँ तक देखिए दो एक तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह मात्रा। मात्राओं को क्या गिन रहे हैं, देखिए अंक का मात्रा है तो या गुरु लिया है, एगो अकेले है, छोटा का मात्रा है तो लघु ले रहा है। यहाँ पे च है तो लघु, ऐ का मात्रा है तो गुरु, फिर सब में जो है लघु हो जाएगा। यहाँ भी सब खाली अंक है तो जो है खाली माने अक्षर है तो इसको लघु लिया जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार मात्राओं को हम लोग गिन लेते हैं, ठीक है। और लघु और गुरु अगर निकालना सीख गए होंगे तो आराम से जो है सोरठा पहचान लेंगे। और रोला जो है इसमें जो है चार, चार इसमें जो है चार चरण होते हैं रोला में, आई चार पंक्ति होगा, ठीक है। इसमें भी ग्यारह तेरह मात्राएँ होती हैं, ठीक है। इसमें भी ग्यारह तेरह मात्राएं होती है, लेकिन ये दुन्ना होता है सोरठा के, सोरठा का क्या होता है, दुन्ना होता है। तो रोला और सोरठा में अंतर आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल देख के भी आप लोग जो है पहचान सकते हैं कि रोला का होता है, सोरठा का होता है। इसके बहुविकल्पीय प्रश्न देख लेते हैं फटाक दे। तो बहुविकल्पीय प्रश्न देखिए, हिंदी साहित्य में छंद शास्त्र की दृष्टि से पहली कृति कौन सी है? तो छंदमाला है। छंद को पढ़ते समय आने वाले विराम को जो है क्या कहते हैं? यति कहते हैं। गुणों की जो है सही संख्या होती है आठ, गुणों गणों की संख्या होती है आठ। चार चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं? सममात्रिक छंद कहते हैं। चार चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं? सममात्रिक छंद कहते हैं। छंद कितने प्रकार के होते हैं? तो ये छंद जो है तीन प्रकार के होते हैं। कोई भी छंद विभक्त, कोई भी छंद जो है क्या होता है, किधर गया, छंद विभक्त रहता है क और ख दोनों में, ठीक है ना। तो इस प्रकार छंद शब्द का शाब्दिक अर्थ बंधन होता है, ठीक है। अब इसमें आप लोग देख लीजिए रोला का जो है, देखिए चार पंक्ति का है तो ये ऐसे ही रोला है, ठीक है। चार पंक्ति का है रोला है, दो पंक्ति का है तो सोरठा है, दो पंक्ति का है तो सोरठा है। और दोनों में अगर पंक्ति, अब देखिए हम हमेशा जो है हैजा हैजा जो है कामा नहीं लगाया है, कामा है ना, तो कामा में देखिए लघु गुरु लघु आया है, देखिए कामा के बाद वाले अंक में, पहले वाले अंक में तो लघु गुरु आ गया तो समझ लीजिए सोरठा है, ठीक है। बस यही है और कुछ नहीं है, ठीक है। तो और ये हमेशा याद रखिएगा कि जो है सोरठा में चाहे रोला में, देखिए ये जो चरण होते हैं तो पहले है इसको पहला चरण, कामा के इधर वाले को पहला चरण, ये दूसरा चरण होता है, ये तीसरा चरण होता है और ये चौथा चरण होता है, ठीक है ना। तो चौथा चरण माने इसको जो है, अब देखिए पहले और दूसरे चरण में, पहले और चरण में, पहले और दूसरे चरण, पहले और दूसरा चरण का मतलब ग्यारह तेरह, पहले और दूसरा चरण में ग्यारह तेरह, पहले और चौथा चरण में भी जो है ग्यारह तेरह, और फिर दूसरा और तीसरा चरण में भी ग्यारह तेरह, हाँ ग्यारह तेरह मात्राएं होंगी, ये याद रखिएगा। यहाँ ग्यारह, यहाँ तेरह, ठीक है। और फिर अगर पहला माने इस पे पूछता है कि पहले और दूसरे चरण में कितनी मात्राएं होंगी या पहले और तीसरे चरण में कितनी मात्राएं होंगी, तो इसको याद रखिएगा कि इसमें ग्यारह, इसमें तेरह, इसमें ग्यारह, इसमें तेरह मात्राएं होती है, ठीक है, सोरठा में, ठीक है। और इसमें भी वही होता है, बस आता है कि इसमें जो है क्या होगा, ये आठ लाइन का होगा या चार लाइन का होगा और वो जो है दो लाइन का होगा, ठीक है। तो हमारे ख्याल से आप लोग जो है समझ गए होंगे कि रोला सोरठा में क्या अंतर है, उपमा उत्प्रेक्षा और रूपक में क्या अंतर है। समझ में आया होगा तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।